किसी भी पोर्टल पे जाने से पहले आप उसका कमीशन देख सकते हैं। जैसे कि यहाँ पे देखिए इनकम पर डे का यहाँ पे ग्यारह सौ तैंतीस रुपये उनचास पैसे है। अगर तीस दिन का जोड़ के चलते हैं तो चौंतीस हज़ार पाँच रुपये होगा। और यहाँ पे देख सकते हैं कि मनी ट्रांसफ़र का अगर आप पैंतालीस सौ मनी ट्रांसफ़र करते हैं तो बीस रुपये संतानवे पैसे आपको कमीशन मिलता है। वही अगर आप ए पी एस का पैंतीस सौ का काम करते हैं तो यहाँ पे देखेंगे दस रुपये आपको यहाँ पे कमीशन मिलेगा। माइक्रो ए टी एम और मिनी स्टेटमेंट का भी यहाँ पे आपको कमीशन मिलने वाला है। उसके बाद अगर बात करें रिचार्ज का, तो अगर आप रिचार्ज जियो का चाहे कोई भी दो सौ उनचालीस का जो रिचार्ज होता है उसमें आपको चार रुपये चौवन पैसे मिलेंगे। डीटीएच का रिचार्ज करेंगे तो तीन रुपये तिरपन पैसे मिलेंगे। उसके हिसाब से इलेक्ट्रिसिटी बिल का भी यहाँ पे रिचार्ज है। उसके बाद नीचे आएंगे तो यहाँ पे बाइक इंश्योरेंस का भी काम मिलता है, जिसमें बाइक इंश्योरेंस में अगर आप नौ सौ इक्यावन रुपये से ज़्यादा का इंश्योरेंस करेंगे तो इसमें आपको यहाँ पे साठ रुपये छियासी पैसे मिलेंगे। फोर व्हीलर का अगर आप इंश्योरेंस करते हैं तो यहाँ पे चार सौ पाँच रुपये चौरानवे पैसे तक मिलते हैं। जो यहाँ पे देखेंगे एल आई सी प्रीमियम अब अगर आप जमा करते हैं किसी भी कस्टमर का तो दस रुपये छियासठ पैसे यहाँ पे, ये सब कमीशन है, ठीक है। योर इनकम आप यहाँ पे देख सकते हैं, डेली ट्रांजेक्शन देख सकते हैं और ट्रेवल का यहाँ पे देखिए तो बस टिकट बुकिंग का, फ्लाइट टिकट बुकिंग का, रेलवे टिकट बुकिंग का यहाँ पे देख सकते हैं। इसका भी आपको एजेंट आईडी मिलता है, जिसमें आपकी कमीशन अगर आप यहाँ पे देखेंगे तो आपकी कमीशन पूरी यहाँ पे दी गई है। उसके बाद टैक्स टू विन, अगर आप इनकम टैक्स रिटर्न किसी भी कस्टमर का फाइल करते हैं तो यहाँ पे आप देखेंगे नौ सौ उनचास रुपये में आईटीआर फाइल होता है, जिसमें आपको तीन सौ इक्कीस रुपये कमीशन मिलता है। टैक्स टू विन में अगर आप यहाँ पे देखेंगे सैलरी अकाउंट वाला है उनका यहाँ पे दो सौ रुपये आपको कमीशन मिलेंगे। पैन कार्ड अगर आप बनाते हैं तो पैन कार्ड बहत्तर रुपया लगता है, तो यहाँ पे एवरेज दिया गया है तो ग्यारह रुपये उनसठ पैसे आपको यहाँ पे मिलते हैं। अब ई लर्निंग की बात करें तो ई लर्निंग में भी बहुत अच्छी खासी कमाई है। आप यहाँ पे देख सकते हैं कि जॉब लीड की यहाँ पे ई लर्निंग में अप्लाई करेंगे तो मिनिमम सौ रुपया का होता है, उसमें आपको अस्सी रुपये कमीशन मिल जाता है। यहाँ पे आप देखेंगे पासरा सर्टिफिकेट कोर्स है जो पाँच हज़ार का है, इसमें आपकी जो इनकम है बत्तीस सौ चालीस रुपये है, ठीक है। ये कमीशन बहुत ज़्यादा है, ठीक है। ये कमीशन ऊपर में नहीं जोड़ा हुआ है, ये कमीशन जो आप यहाँ पे इनकम देख रहे हैं ये कमीशन आपका ऊपर में नहीं जोड़ा हुआ है। यहाँ पे ये कमीशन के बारे में बताया गया है ई लर्निंग के बारे में। जैसे कि अगर आप टैली के लिए, मतलब टैली किसी को कस्टमर को टैली करवाते हैं पच्चीस सौ चौहत्तर रुपये की है तो एक, एक हज़ार उनतीस रुपये यहाँ पे कमीशन मिलता है। नीट का कोर्स अगर कोई लेते हैं, कोई भी भाई लेते हैं तो उनको अगर आप कोई कस्टमर, जैसे मान के चलिए आपके वो कस्टमर ही होंगे तो चार सौ अस्सी रुपये आपको मिलेंगे। आई I T J E E का कोर्स होता है उसमें आपको छः सौ साठ रुपये चार हज़ार में मिलेंगे। उसके बाद यहाँ पे सरकारी परीक्षा मॉड्यूल, ठीक है, ये सब कुछ जानकारी दिया गया है। और ये जो पोर्टल है ये है सहज का पोर्टल, ठीक है। आपको पता होगा कि अभी सबसे ज़्यादा मार्केट में सीएससी और सहज पोर्टल ही चल रहा है। सहज वसुधा केंद्र आप अपने आसपास में भी देखे होंगे बहुत सारे जगह, सहज वसुधा केंद्र भी खुले हैं, ठीक है। तो वहाँ पे सहज में आपको डायरेक्ट यहाँ पे कमीशन भी बता दिया गया है कि कमीशन कितना मिलता है। और यहाँ पे दोस्तों आएंगे तो यहाँ पे आवर सर्विसेज में देखेंगे तो यहाँ पे कौन-कौन सी सर्विस मिल रही है, तो ई गवर्नमेंट की सर्विस मिल रही है जिसमें PAN card, income tax certificate, MO Seva Kendra, उसके बाद एनआईसी यूपी और उमंग पर यह काम कर सकते हैं आप। उसके बाद बैंकिंग की सर्विस की बात करें तो एईपीएस का काम कर सकते हैं, माइक्रो एटीएम का काम कर सकते हैं। उसके बाद अकाउंट ओपनिंग कर सकते हैं, किसी भी कस्टमर का बैंक अकाउंट ओपनिंग कर सकते हैं। उसके बाद यहाँ पे लोन की भी सर्विस मिलने वाली है, मतलब किसी भी कस्टमर को लोन भी प्रोवाइड करवा सकते हैं। उसके बाद यहाँ पे अगर देखेंगे पेमेंट की सर्विस तो यहाँ पे रिचार्ज की भी सर्विस मिल जाती है, बीबीपीएस का और एलआईसी प्रीमियम भी जमा कर सकते हैं। उसके बाद मोबाइल रिचार्ज और डीटीएच रिचार्ज भी कर सकते हैं। इंश्योरेंस की बात करें तो जनरल इंश्योरेंस और टेलीमेडिसिन का काम कर सकते हैं। उसके बाद ट्रेन टिकट बुकिंग और flight ticket booking, bus ticket booking कर सकते हैं। यहाँ पे अगर ई लर्निंग की बात करें तो ई लर्निंग का कमीशन बहुत ही अच्छा खासा है, मैंने देखा है, आपको दिखाया भी है कि ई लर्निंग का जो कमीशन है वो बहुत ही अच्छा है। अगर आप सहज मित्र के लिए अभी सुनहरा अवसर है, अगर आप आईआरसीटीसी एजेंट बनते हैं तो आपको चौदह सौ निन्यानवे रुपये में ही आपको आईआरसीटीसी का एजेंट बना दिया जाता है। आज ही पंजीकरण करें और अवसर का लाभ उठाएं। अभी चौदह सौ निन्यानवे रुपया ही लग रहा है, ठीक है। अब दोस्तों इसका अप्लाई कैसे करेंगे, सहज मित्र कैसे बनेंगे, सहज वसुधा केंद्र कैसे खोल सकते हैं, तो इसके लिए आपको यहाँ पे एक रजिस्ट्रेशन का ऑप्शन दिया गया है। उसके जस्ट नीचे न्यू रजिस्ट्रेशन का है, नो रजिस्ट्रेशन स्टेटस का है, जिसमें आप रजिस्ट्रेशन कर लेंगे। उसके बाद यहाँ पे स्टेटस अपना चेक कर सकते हैं। और कंटिन्यू रजिस्ट्रेशन का है कि पहले आपने रजिस्ट्रेशन किया था लेकिन रजिस्ट्रेशन आधा अधूरा ही हुआ होगा तो कंटिन्यू का है। तो हम यहाँ पे न्यू रजिस्ट्रेशन करने वाले हैं, तो न्यू रजिस्ट्रेशन पे क्लिक करते हैं। क्लिक करने के बाद दोस्तों डायरेक्ट हम यहाँ पे आएंगे। यहाँ पे पहले ही दे दिया गया है, बहुत सारे हमारे भाई ये क्वेश्चन करते थे कि यहाँ पे पैसे मांगा जाता है, तो दोस्तों यहाँ पे देख सकते हैं, यहाँ पे online payment option is available on the portal, मतलब पोर्टल में ही ऑनलाइन पैसे मतलब यहाँ पे ऐड करने की सुविधा है, जैसे कि आपको सीएससी में होती है, ठीक है। उसके बाद do not hand over cash to anybody, आपको किसी को भी एक भी पैसे देने की जरूरत नहीं। जैसे कि अगर आप रेलवे टिकट बुकिंग की एजेंट आईडी लेंगे तो चौदह सौ निन्यानवे रुपये उसके चार्ज है, वो चार्ज लगेंगे। यहाँ पे रजिस्ट्रेशन का कोई भी चार्ज नहीं है, आप इस आईडी को बिल्कुल फ्री में ले सकते हैं। उसके बाद यहाँ पे देखेंगे एंट्री टाइप जो है वो इंडिविजुअल है, यहाँ पे आपको सहज मित्र ही सिलेक्ट करना होगा, पहर, पर, पर, परम मित्र रहेगा लेकिन सहज मित्र ही सिलेक्ट करना होगा। उसके बाद एरिया आपको सिलेक्ट करना होगा कि आप गांव से हैं तो रूरल और अर्बन शहर से हैं तो ठीक है, गांव से हैं तो रूरल पे क्लिक करेंगे। उसके बाद यहाँ पे कंटिन्यू वाले ऑप्शन पे क्लिक करेंगे। जब कंटिन्यू वाले ऑप्शन पे क्लिक करेंगे तो यहाँ पे आपसे पेन का फ़ोन नंबर और ईमेल आईडी आपसे मांगा जाता है। जैसे कि आप CSC ID लेते हैं उस टाइम आपको फ़ोन नंबर और ईमेल आईडी मांगा जाता है। दोस्तों एक बात और भी बता दें, यहाँ पे टीसी सर्टिफिकेट की जरूरत आपको नहीं होती है। बिना टीईसी सर्टिफिकेट के भी इस आईडी को ले सकते हैं। यहाँ पे कोई भी टीईसी की सर्टिफिकेट की जरूरत नहीं होती है, ना ही आपको आईआईबीएफ की सर्टिफिकेट की जरूरत पड़ती है। यहाँ पे दोस्तों अगर आप देखेंगे तो मोबाइल नंबर आपको यहाँ पे वेरीफाई मोबाइल नंबर कर लेना होगा, ईमेल आईडी आपको वेरीफाई कर लेना होगा। उसके बाद यहाँ पे व्हाट्सएप नंबर और अल्टरनेटिव मोबाइल नंबर अगर है तो ठीक है, नहीं है तो आपका यही मोबाइल नंबर और ईमेल आईडी से भी काम चल जाएगा, ठीक है। इसके बाद योर नेम एंड डिटेल्स, आपको अपना नाम और डिटेल्स पूरा देना है। तो यहाँ पे आएंगे तो यहाँ पे सबसे पहले आपको पैन कार्ड अपलोड करना है। तो पैन कार्ड का जो फर्स्ट साइड ही होता है उसी का आपका अपलोड होता है। उसके बाद जो भी आपका पैन कार्ड में नंबर है वो पैन कार्ड नंबर आप यहाँ पे देंगे। उसके बाद यहाँ पे आपसे पूछा जा रहा है सॉल्यूशन, यहाँ पे मिस्टर एंड मिसेज सेलेक्ट कर सकते हैं, जो भी आप रहेंगे वो सेलेक्ट करेंगे। उसके बाद first name, middle name, last name, जो भी आपका नाम है वो नाम आप डाल देंगे फर्स्ट नेम और मिडिल नेम और लास्ट नेम में, ठीक है। उसके बाद पापा का नाम अपना दे देंगे। उसके बाद डेट ऑफ बर्थ आप सेलेक्ट करेंगे, जो भी आपका डेट ऑफ बर्थ रहेगा वो आप यहाँ पे सेलेक्ट कर लेंगे तो आपका डेट ऑफ बर्थ पूरा यहाँ पे आ जाएगा। उसके बाद यहाँ पे जेंडर आता है, तो जेंडर में आप मेल फीमेल जो भी आपका जेंडर है वो जेंडर आप सेलेक्ट कर लेंगे। जेंडर सेलेक्ट करने के बाद यहाँ पे आपको पूछ रहा है कि आप शादीशुदा है या सिंगल है या डिवोर्स हो चुकी है, तो ये आप यहाँ पे बता सकते हैं। उसके बाद यहाँ पे नेशनैलिटी में आपका इंडियन ही रहेगा, ठीक है। जब दोस्तों यहाँ पे आप सब कुछ भर लेंगे, सेव एंड कंटिन्यू पे क्लिक करेंगे तो दोस्तों देख सकते हैं यहाँ पे पैन कार्ड अपलोड करने के बाद अपलोड आपको आधार कार्ड करना पड़ता है, ठीक है। जब आधार कार्ड आप अपलोड करेंगे तो इंटर सेंटर एड्रेस वहाँ मतलब कि जहाँ पे आप सहज वसुधा केंद्र खोलेंगे, जनसेवा केंद्र खोलेंगे, वहाँ का आपको एड्रेस पूरा देना है। जहाँ पे आप दुकान खोलेंगे वहाँ का पूरा एड्रेस आपको दे देना है। उसके बाद यहाँ पे रिव्यू एंड सबमिट, आपको पहले देख लेना है कि आपने जो भी कुछ भरा है वो सही भरा है या नहीं भरा है, तो आपको देख लेना है कि अगर आपने सही भरा है तो यहाँ पे आपको रिव्यू पहले कर लेना है, उसके बाद सबमिट करनी है। आपको एक भी पैसे देने की जरूरत नहीं है, बिल्कुल फ्री में आप इस आईडी को ले सकते हैं। और उसके बाद जो भी जैसे कि मतलब आप यहाँ पे railway ticket booking, bus ticket booking ये सब की अगर आप लेने चाहते हैं तो इसके लिए आपको चौदह सौ निन्यानवे रुपये यहाँ पे आपको बता ही दिया गया है। यहाँ पे देख सकते हैं कि चौदह सौ निन्यानवे रुपये आपको बताया गया है कि जैसे कि अगर आप लेते हैं तो ठीक है, नहीं लेते हैं तो कोई भी आपको चार्ज नहीं लगता है, बिल्कुल फ्री में ये आईडी आपको मिलता है, ठीक है। उसके बाद दोस्तों यहाँ पे आपको सहज वसुधा केंद्र में जब आप अप्लाई कर देंगे तो आपको अभी डायरेक्ट आपको आईडी नहीं मिलती है, तो यहाँ पे एक कंटेक्ट अस का ऑप्शन मिलता है, यहाँ पे क्लिक करना होगा। क्लिक करने के बाद आप नीचे आएंगे, यहाँ पे कस्टमर केयर का नंबर भी आपको मिल जाता है। डायरेक्ट आप कस्टमर केयर से बात भी कर सकते हैं कि आपकी आईडी मतलब आपने अप्लाई कर दिया है, आईडी आपको मिली या नहीं मिली, ठीक है। इसके लिए पूरी जानकारी मैंने यहाँ पे दे दिया है कि कैसे आपको अप्लाई करना है, कमीशन आपको कितनी मिलेगी, सब कुछ जानकारी मैंने इस वीडियो के माध्यम से दिया है। आपकी कोई भी क्वेश्चन है आप हमसे comment में पूछ सकते हैं।